इपीजी पाठशालायाम भवताम सर्वेशाम हार्दम स्वागतम अहम दीपेश विनोध कतीरा संपरती वयाकरण सिध्धान्त कवमुदी इती कश्चना वयाकरण शास्त्रस्य ग्रंधाह वर्तते तत्र आदिमम प्रकरणम वयम पठिश्यामा क्रिश्टापदस्य सप्तदशे शतापदे भट्टोजी दीक्शितह इती कश्चन विध्वान सिद्धान्त कौमुदी नामकं ग्रंथम रचितवान पाणिनीय व्याकरण परंपरायां एशाह कष्चना महत्व पूर्णाह ग्रंथाह भवती एतस्मिन ग्रंथे आहत्य चतुरदश प्रकरणानी संती प्रायाह ये व्याकरणस्य अध्येनम आरब्धु मिच्छंती संस्कृत व्याकरणस्य ते अवश्यमेव एतम ग्रंथम पठंती चतुरदश प्रकरणेशु प्रतमं संध्या प्रकरणं यदवर्तते तद प्रकरणं अस्माकं अध्येन विशयाह संप्रती भवती अस्मिन प्रकरणे पाणिनिय व्याकरणे विकीरनाहा कष्चन महत्वपूर्ण संध्याहा भट्टोजी दीक्षितेना संग्रिहीताहा संध्यां तु वयम संध्याप्रकरणस्य अध्यनम आरभाम है सौध्याप्रकरणे प्रत्थमे पाठे अस्माकम पाठ्याउशाह भवती ग्रंथस्य मंगलाचरणम ततश्च प्रत्याहार निर्मान विधीही इती प्रत्याहारहा इती कष्चन विशेशाह वर्तते पाणिनिय व्याकरणे सहा कथम निर्मियते इत्यपिवयं अध्येश्याम है सिद्धान्त कौमुद्याह मंगलाचरणं इथम्वर्तते मुनित्रयं नमस्कृत्य तदुक्तीहि परिभाव्य च वैयाकरण सिद्धान्त कौमुदीयं विरच्यते इदानियं वयं पदानाम अर्थान ध्न्यास्यामह तत्र मुनित्रयं इति पदम वर्तते एतत पदम द्वित्याइक वचनांतम वर्तते मुनी नाम त्रयम मुनित्रयम त्रयाणाम मुनी नाम समूहा तं मुनित्रयम इति पाणिनिय व्याकरणं त्रिमुनी व्याकरणं इत्यपी प्रसिद्धं। तसमाद तदेव मुनित्रयम ग्रंथकारह आदव नमस्करोती। द्वितियम पदम नमस्कृत्य इति अस्य अर्था प्रणम्य इति भोती। अनंतरम तदुक्तीहि इति पदमस्ति। तस्य उक्तीहि। तस्यनाम मुनित्रयस्य उक्तयह ताह तदुक्तीहि इति शब्देन अत तटाह परिभाव्य इति पदमस्ति, परिभाव्य नामा सम्यक आलोच्य, सम्यक चिन्त इत्वा, ग्रन्थकारह नकेवलं मुनित्रयं नमस्कृप्त्य अस्य ग्रन्थस्य रचनाम करोती, किन्तु ए भी ही त्रिभी ही मुनी भी ही यद लिखितम यद विरचितम तस्य आशयं सम्यक ज्न्यात्वा अस्य ग्रंथस्य रचनाम करोती इती न्यापईतुम तदुक्ती ही परिभाव्यच इती सहा ग्रंथकारह मंगलाचरणे लिखती तद परम वय्याकरण सिद्धान्त कवुम ती इती पदमस्ती यशा प्रकृतस्य ग्रंथस्य अनुवर्थ संज्न्यावर्तते अतः अस्याह अर्थाह पी चिंतनियाःःःः व्याकरनम अधीते व्याकरनम वेद वा व्याकरनम जानाति वा सह वयाकरन हा। सिध्धाह अन्ताह यस्य सह सिध्धान्ताह एते शाधवाह संती इती येशाम सिध्धान्तानाम आधारेण वयम्वदामाह ते सिध्धान्ताह इती कत्यांजे वयाकरणानाम सिध्धान्ताह वयाकरण सिध्धान्ताह काउमुदी इत्यस्य शब्दस्य चंद्रिका इती अर्थाह भवति सूर्य किरनाह पी प्रकाश काह भवति किन्तु सूर्य किरनेश प्रकाशेन सहितम उश्मा पी भवति चंद्रकिरणास्तावत शीतलाह भवंती। चंद्रिका विनाकलेशं भावान प्रकाशयती। तदव देशह वैयाकरण सिद्धान्त कोमुदी नाम ग्रंथाह। विनाकलेशं ये वैयाकरणानाम सिद्धान्ताहसंती तान प्रकाशयती। इती ग्रंथस्य यद नाम वर्तते तस्य आशया ततप्पर मंगलाचरने विरच्यते इती पदमवर्थते विरच्यते नाम मया विरच्यते मया भट्टोजी दीक्षिते न एतस्य ग्रंथस्य रचना करियते इती अर्था एवंच अस्य मंगलाचरनस्य इद्रिशह भावार्था हा पाणिनीम कात्यायनम पतंजलिम्च मुनित्रयम प्रणम्य नमस्कृत्य तेशाम वचनानी सम्यक आलोच्य च मया भट्टोजी दीक्षिते न वैयाकरन सिध्धान्तानाम सरलतया प्रकाशकाह वैयाकरन सिध्धान्त कवमुदी नामकाह ग्रंथाह विरच्यते इती अनेन मंगलाचरनेन अनुबंध चतुष्टयम अपी ज्याप्यते ग्रंथाध्येन विशय अनुबंध चतुष्टय अस्य विचारं प्रायह कुर्वंते तद अनुबंध चतुष्टयम अत्र एतादृशम वर्तते अस्य ग वय्याकरण सिध्धान्तानाम जिद्न्यासुहू अस्य ग्रंथस्य अधिकारी। कहा विशया हा? वय्याकरण सिध्धान्ताहा इव अत्र विशया हा। किम प्रयोजनम? अनायासेन वय्याकरण सिध्धान्तानाम ज्यानम अत्र प्रयोजनम। कहा संबंधा हा इती चेत लेखक ग्रन्थ योहो जन्य जनक भावा संबंधा हा लेखका हा जनका हा ग्रन्थ पाठक योहो बोध्य बोधका भावा संबंधा हा इत्युकते ग्रन्था हा बोधका हा पाठका हा बोध्या इती एवं इदानें ग्रंथे आदव प्रत्याहार निर्मान विधी ही बोध्यते। तद विशय किंचित न्यास्यामः। व्याकरण शास्त्रे आदव वरणानाम उपदेशह कृताह। सच उपदेशह चत्तुर भी ही सूत्र इही कृताह। एतानी सूत्रानी माहेश्वर सूत्रानी इत यतह महेश्वरात आगतानी एतानी सूत्रानी ततह एतानी माहेश्वरानी सूत्रानी इती नामना प्रसिद्धानी अक्षर समामनाय इती एतेशाम सूत्रानामेव अपरम नाम वर्तते समामनाय शब्द हा वेदवाचकाह अताह एशह अक्षरानाम उपदेशह वेदतुल्यह इति अभिप्रायह अस्यनामनाः वर्थते पाणिनिय शिक्षा नामके ग्रंथे उक्तम येना अक्षर समामनायम अधिगम्य महेश्वरात कृत्स्नम व्याकरणं प्रोक्तम तस्मय पाणिनये नमाहा इति प्रणामह अस्तू इति अर्था एतानी चतूरदश सूत्रानी इत्थम संति अ ई उण प्रतमम सूत्रम रिल्लुक इति दितियम सूत्रम ए ओम तृतियम अई आउच इति चतूरथम हयवराट इति पंचमम लण इति शष्ठम यमंगन नम इति सप्तमम जभय इति अश्टमम घठधश इति नवमम जबगड़दश इति दशमम खफचठ थचठ तव इति एकादशम कपय द्वादशम शष सर्व त्रयोदशम हल इति चतूरदशम सूत्रम एतानी माहेश्वराणी सूत्राणी इधानी मया पठीतानी इधानी प्रत्याहारस्य विशय चिंतनम कूर्म यानी सूत्राणी इधानी मया पठीतानी तेशाम उपयोगाहा प्रत्याहाराणाम निर्मान आर्थम्भवति प्रत्याहारैही लगुना उपायेना नैकेशाम वरणानाम युगपत निर्देशाहा करतूम शक्यदे प्रत्याहार निर्मान विधिम समसूचिय पाणिनीही स समग्रायाम अश्टाध्यायाम स्थाने स्थाने प्रत्याहाराणाम प्रयोगम करोती। अन इक हश इत्यादयाहा प्रत्याहाराहा एतेशाम सूत्राणाम आधारेन निर्मिताह भवन्ते। प्रत्याहारे द्वाव वरणों भवताहा। तत्र एवं व्यवस्था संप्रती आण इती प्रत्याहारं चिंतया महा। आण इती प्रत्याहारे वयंपश्या महा एक अत्र अकारह आस्ति सह प्रत्यमह वरणाह अस्य प्रत्याहारस्य अपर अत्र नकारह द्वितियह वरणाह प्रत्याहारस्य भवति तत्र यहा ग्वितियह वरणहास्ती तस्य विषय आदवचिंतयामा यानी माहेश्वर सूत्रानी इदानी मया उक्तानी तत्र प्रत्यकम सूत्रे अन्ते किंचना व्यंजनम वर्तते यथा अन इती प्रत्याहारे प्रथमे सूत्रे अई उन इती सूत्रे अणकारह वर्तते रिलुक इती सूत्रे ककारह वर्तते एयों इती सूत्रे अई अउच इती सूत्रे चकारह वर्तते एतेन क्रमेन चतुर्दशस्वपी सूत्रेशु अन्ते किंचना व्यंजनम वर्त दे। यम प्रत्याहारं वयम निर्मातु मिच्छामहा तत्र यथा उक्तम द्वाव वरणवस्तहा यथा अन प्रत्याहारह संप्रती चिंत्यमानहास्ती तत्र यहा द्वितियह वरणवस्तह द्वितियस्मिन स्थाने सदैव चतुर्दशसूत्रेशु विद्यमानेशु अन्तिमा व्यंजन वरणेशु किंचना एकम व्यंजनम भवितु मर्खते। यथा अनिती प्रत्याहारे अ यू इत्यत्र अन्ते यहाणका रहस्ती तम्वर्यम ग्रिहीत वन्था। इदानें, प्रत्याहारे यहा प्रथमभवरणाह भवती तस्यविषय एवंकरणियम भवती माहेश्वर सूत्रेशु यह वरणाह विद्यनakte य्याँ प्रत्याहाराँ चिनतयामह यज यण इती कश्चन प्रत्याहराँ वर्ततते अनका रहा। अत्र माहेश्वर सूत्रेशु यद पंचमं मं लण इदी शुत्रम वर्त दे शस्ठमं सूत्रम वर्त दे लण। तत्र अंतिमं अंतिमह वरन आफ नका रहा, तम वयं असमाकं यण प्रत्याहरे द्रितिय वरणत्वेना स्वीकृत वंता. तत्र अंतिमं टकारं वर्जयित्वा यथा पूर्व मुक्तम कमपी वरणं वयं प्रत्याहारस्य प्रतमव वरणत्वेन स्वीकरतुम् शक्नुमाहा तत्र अस्मा भी हयवरट इती सूत्रस्थाह द्वितियाह वरणाह यकारह स्वीकरतास्ति एवंच हयवरट सूत्रस्थाह द्वितियाह वरणाह यकारह संप्रति अस्माकम प्रत्याहरे प्रतमह वरणाह वरणाह वरणत्य लण इती शष्ठस्य सूत्रस्य अंतिमह वरणाह न निर्मित हब होते। एवं नईकान प्रत्याहारान वयं निर्मातुम शक्णुमाः शल, खर, जल इत्यादिकाहा नईके प्रत्याहाराहा असमाभी ही करतुम शक्यांदे। प्रत्याहाराहा किम कुर्वंती इती चेत, प्रत्याहाराहा वरण समुहस्य कस्यचित निर्देशार्थम पाणी निना स्वस्य व्याकरणे प्रयुज्यंदे। इधनें यण प्रत्याहारेण केशाम वरणानाम ग्रहणं करणियम इती चिंतयामाः यण प्रत्याहारेणा प्रत्याहा वरणाहा तत्र यकारह वर्तते सहा ग्रहीश्यते, द्वितियाहा वरणाहा वकारह वर्तते सहा ग्रहीश्यते, तृतियाहा वरणाहा रेफाह वर्तत सापी ग्रहीश्यते एवंच य व र तदनंत्रम हलंतह टकारह वर्तते सहा हलंतह टकारह असमिन प्रत्याहरे न ग्रहीश्यते एवंच ह य व र एते ग्रहीटाह तता परम वितिय सुत्रे पुना लकारहास्ती सोपी ग्रहीश्यते पुनश्च रनकारह वर्तते अयम रनकारह त्यक्तव्यहाँ एवंच यण प्रत्याहारेन यवरल यदे चत्वारह वरनाह ग्रहिष्यं ते पाणिनेही माहेश्वर सुत्रेशु विध्यमानानाम अंतीमवरनानाम कांचीत विशिष्टाम समुद्नियाम करोती साच संध्या वर्तते इत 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 अतहा अई उन सुत्रे नकारस्य इत संध्या, रिलुक सुत्रे ककारस्य इत संध्या, एउं सुत्रे नकारस्य इत संध्या इधानें प्रत्याहारेशु ये इमे इत्संद्यकाह वरणाह भवंती खलू, ते सर्वेपी त्यक्तव्याह इती व्यवस्था वर्त दे। इधानें वयं प्रत्याहाराणां कतीचन उदाहराणानी चिन्तयामा। अक प्रत्याहाराः येदी निर्मी हैते, तत्र अ-इकोण सूत्रस्था अका रहा आधीमहा वरणाही बहती, एवशडNewka सूत्रस्था अंतिमहा कका रहा विती आहा वरणाह म बहती। गोववपी वरणों संयोज्य अक इती प्रत्याहाराः निर्मी हैते असमिन अक प्रत्याहरे के वरणाहा सन्नी विशन्ते इती चेत अ-e-u नकारह इत शंद्यक अतुखत्व्याह रु-ल्ु पुनह часов ककारह सोपी इत शंद्यक त्वात त्यक्तव्याह एवंचा अण प्रत्याहरे अ-e-u रु-ल्ु एते वरनाहा ग्रही तव्याह अश्प्रत्याहरे के वर्णाहा अंतरभवन्ती इती चेत A, E, U अनकाराह त्यक्तव्याहा रिलू, A, O, I, O, हय वराल, यमंगणन, जब, घढध, जब, गढध, एवंच एते वर्णाहा अश्प्रत्याहरे अंतरभवन्ती एव मेव इड़्प्रत्याहरे के वर्णाहा बविष्शंती इती चेत EU नकाराहा त्यक्तव्याहा रिलू, पुनष्च ककाराहा त्यक्तव्याहा, A, O, I, O, हय वरल, नकाराहा त्यक्तव्याहा अजप्रत्याहरे के वर्णाहा भोँंती? इदीचे अईउ नकारहा त्यक्तव्याहा रूल ककारहा त्यक्तव्याहा एओ चकारहा त्यक्तव्याहा एवंचे अईउ रूल एओ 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 अतहा बहुत्र व्याकरण शास्त्रे स्वराहा इती शब्दम वर जैत्वा अचाह इत्यव प्रयोगं वयमकुर्महा ठीव हल प्रत्याहा राह वर्तते तत्र हयवरण इती सूत्रस्ताह हकारह स्वीकृताह एवन्चा माहेश्वर सूत्रेशू अंतीमस्य चतुर्दशस्य सूत्रस्य हल इत्यस्य सूत्रस्य अंतीमहवरण लकारह स्वीकृताह एवंच हल प्रत्याहरे सर्वाणियपी व्यंजनानी अंतरभवंती अनेनक्रमेन हय वर ल यमंगनन जब गडध जब गडध खप चठ थ चठ थ कप श श स ह इत एवं हल प्रत्याहरे सर्वाणियपी व्यंजनानी अंतरभूतानी एवं प्रकारेन अस्मा भी प्रत्याहार निर्मान विधी ही अधीत हा। सोयम विधी ही शास्त्रे कथम प्रदर्शित हा इती किंचित न्यास्याम हा। शास्त्रकारहा आदो मंगलाचरणम करवती तताप्रं माहेश्वर सूत्राण उल्ली खती तताप्रं शास्त्रे एशा पंक्तीही वर्तते। इति माहेश्वराणी सूत्राण न्यनादी समुद्न्यार्थानी एशाम अंत्या इतहा लण सूत्रे कारश्च हकारादी श्वकार उच्चारणार्था हा इति एताह पंग्तिही किंचित विच्छिद्य बठामह इती माहेश्वराणी सूत्राणी अण आधी समुद्न्यार थानी एशाम अंत्याह इताह लण सूत्रे अकारश्च हकार आधिशु अकारह उच्चारणा था तात पर्यम इती इती नाम उपरी निर्दिष्टानी अ इउन डुल्रुप इत्यादी नी चतुरदश माहेश्वराणी सूत्राणी एतानी माहेश्वरा सूत्र नामना विख्यादानी एते शाम प्रयोजनम कते अथी अण इत्यादी समुद्न्यार थानी एते शाम प्रयोजन चतुर्दश सूत्राणां अंत्याह वरणाहा, अंतिमाह वरणाहा, अंतिमा भागेशु विद्यमानाहा, हल वरणाहा, इत्संत्यकाहा भवन्ति. तथाईवा, एक मुक्तम् लण सूत्रे अकारश्च, लण इती यत शष्ठम सूत्रम वरणाहा थे, तत्र त्रयाह वरणाहा संति ल, अ, अ, न, तत्र नकारहा पी इत्संत्यकाहा, पुनस्च लकारोत्तर वरती अकारहा पी इत्संत्यकाहा, निये यहा, इती अस्यापंग्ते परियम्. हकार आदिशु तन्नाम माहेश्वर सूत्रेशु पंचमात हयवरट इती सूत्राद आरभ्य अग्रे विद्यमानेशु वरनेशु सर्वत्र अकारह वर्तते। सह अकारह उच्चारणा था द्नेयां. पंचमात हयवरट इती सूत्राद आरभ्य आन्तम् व्यन्जनानाम उपदेशाह वर्तते इती आदवयवोक्तम। इताह अग्रे प्रत्येकम वरने अकारह योजितह द्रिश्यते। तथा हयवरट सूत्रस्य यदी वरनविश्लेशणं कूर्माहा। तरितत्र ह हलन्तह एते सर्वे वरनाहा तत्र वर्ततंदे। तरि अत्र नईकवारम अकारह आगतह खलू सह किमर्थम योजितहा किम प्रत्याहरेशु अकारस्य पुना-पुना ग्रहणं करतव्यम इती चेतना। एशाह अकारह केवलम मुख सुखार था हा वर्ततते। एतस्य अकारस्य कारणेना व्यन्जनानाम उच्चारणम सुकरम भवते। अन्यथा एतान अकारान निश्कास्य हयवरट इती सूत्रम तस्य उच्चारणम महते कलेशाय कलपेता। अताह एते सर्वेबी अकाराह उच्चारण आर्थम आत्राह द्नेयाहा। किन्तु लण प्रत्याहार निर्मान्य पी अस्य अकारस्य प्रयोगाह भवितुम अरहती। सच कथम इती अग्रे ज्न्यास्या महा। संप्रती अग्रे पठा महा। प्रत्याहार निर्मानं निर्मान विधी ही आदव ज्न्याताह संप्रती व्याकरण शास्त्रे एशाह विधी केन प्रकारेन कई ही सूत्रै हीच उक्ताह इती उच्चेते। तेना सममेव शास्त्र ज्याने उपकार काहा इतरे आनुशंगी काहा विशयाहापी वक्षेंदे। तत्र आदव सूत्रम किम्बवती इती चिंतयामाहा। पाणिनिय व्याकरण शास्त्रस्य मुख्याह आधारहा अष्टा ध्याई नामकाह ग्रंथाह वर्तते। असमिन ग्रंथे अष्टव अध्यायाह संति प्रत्यकम अध्याये चत्वारह पादाह संति पादेशु व्याकरण शास्त्रस्य नियमाह सूत्र रूपेण उप्ताह संति व्याकरणम् अतिरिच्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च अधिकार सूत्रम नामकिम शास्त्रस्य प्रवर्तनाय कासांचन शास्त्रिय संकल्पनानाम नामानी कर्तव्यानी भवंदी तदेव संभन्या करणं इती उच्छे दे यानि सूत्रानी नूतनाह संभन्याह कुरुवन्दी तानी संभन्या सूत्रानी इती उच्छेंदे उदाहरनार्थम अदें गुणाहा इती एतत सूत्रम अकारस्य, एकारस्य, ओकारस्य च गुण समुध्यां करोती तताह अग्रे आदगुणाह, मिदेर गुणाह, अतो गुणे, इत्यादिश्व सूत्रेशु असकृत सुद्न्या एशा, गुण सुद्न्या प्रयुक्ता बर्तते। वयाकरण सिद्धान्दकोवमुद्याह संप्रति पठ्यमानं प्रतमं सुध्यापरकरणं एव यताह अत्र शास्त्र अनुष्ठापकानां मुख्यानां सुध्यानां विधायकानी सूत्राणी एव मुख्यत्वेन संग्रिहितानी संधि अन्येशाम सूत्र प्रकारणां चिं हलंत्यम तद नंत्रम एकम त्रीनी त्रीनी इती एवं तिसरा संख्या लिख्यांते तासाम महात्म्यम किम तत्र या प्रतमा संख्या भवती सा अश्टाध्याई ग्रंथे हलंत्यम इती सूत्रम कस्मिन अध्याय वर्तते इती द्या पयाते या द्वितिया संख्या भवती सा तस्मिन अध्याये कस्मिन पादे तत सूत्रम वर्तते इती ध्याप यदि याच तृतिया संख्या तत्र भोवती सा पादे अपी तस्य सूत्रस्य क्रमाह कहा इती सूच यदि यथा हलंत्यम इत्यत्र एकम त्रीनी त्रीनी इती अधी उच्च यदे तरितस्य अर्थाबोती हलंत्यम इती सूत्रम अश्टाध्यायाह प्रथमस्य अध्यायस्य तृतियपादस्य तृतियम सूत्रम वर्तते इती एवं सर्वत्र सूत्राणाम क्रमाह उल्लिख्यते अस्य क्रमस्य पी किंचना माहत्में मिध्यते ततह परम शास्त्रस्य ज्यानार्थम अनुवृत्तिही इतियपी काचन संकल्पनास्ति साप्यस्माभी द्यया वैयाकरणाह लागव प्रियाह भवंदि शास्त्रे लागव सिध्यर्थम पाणि निना नैकाह युकत यह योजिताह संति अनुवृत्ति ही अपी तासु अन्यतमा पूर्व सूत्रादेव केचन शब्दाहा अग्रिमे सूत्रे अनुवर्तनियाहा भवंती तान पाणिनी ही प्रुथक्त या नवदती अताहा अनेन प्रकारेण सहा नैकान शब्दान रक्षती येथा प्रतमाध्याश्य त्रुति ये पादे त्रुतियाम सूत्रम हलंत्याम इति वर्तते इति उक्तम खलू तता पूर्वं उपदेशे अच्ण अनुनाशिक इति कींचन सूत्रम वर्तते हलंत्यम इती सूत्रस्य पठन समय उपदेशे अज्यनुनासिक इती सूत्रात उपदेशे इती पदम, पुनस्च इत इती पदम हलंत्यम इती सूत्रस्य पठन समय पुनह आवर्तनियम भवती छात्रेण एवंच उपदेशे हलंत्यम इत इत्यवं अर्थकरण वेलायाम एतत सूत्रम न्यातवें भवति एतेन प्रकारेन केचन शब्दाहा पूर्वतर सूत्रे वर्तमानाहा परस्मिन सूत्रे अनुवर्तनियाह भवन्ति सायम प्रक्रिया अनुरुत्तिही इती शब्देन ज्यायते संप्रती मूले ग्रंथे हल अंत्यम इती सूत्रम वर्तते तम पठा महा अत्र हल अंत्यम इती सूध्या सूत्रम वर्तते शट्सु सूत्र प्रकारेशु सूध्या सूत्रम अस्य पदच्छे दाहब होती हल अंत्यम इती अत्र समा सहास्ती हल अंत्यम इत्यस्य हली अंत्यम इती अर्थाः नामा हल शब्दस्य अत्र अर्थाब होती माहेश्वर सूत्रेशु यद चतुरदशं हल इती सूत्रम वर्तते तस्मिन सूत्रे अंत्यम व्यंजनम तन नामा अनुरुत्या अत्र इत इती शब्दाहा उपदेशे अज्जनुनासिक इत इती सूत्राद लभ्यदे। एवंचा वाक्यां भवती हल अंत्यम इत तन्नामा हल सूत्रे माहेश्वर सूत्रेशु यद हल इती सूत्रम वर्तते तत्र अंत्यम अंतिमंव्यंजनम लखा रहा इत स इती चे आधि रूत्य रूपानग पक्रांट अधिया इती आनुवर्द्या अत्र पूर्वत्र स्वं रूपां स्भsya संव्द्या भीन्हें सूत्रम अत्रि ग्रंथे अन्तिन इता सह्रुपानग अधिया ના નાનાનાં સશ્યા શ૗્યાસ્યશ્યાત , cao pointing હાડ ખાનાનાં શાનાં સ્વશ્ય ના wonજ નામ્યાં પર્યાસ નાનાનાં संप्रती हल प्रत्याहराशिय, वितियवरणत्व न स्थाप्य दे। इत्यवं हल प्रत्याहराः सिध्धाह भहति। एशा हा प्रत्याहा रहा अंतियेना इता लकारेन सहीता हा आधी ही हयवरट सुत्रस्था हका रहा खल इती संध्या एतेना प्रत्याहरेन निर्मिता भवती एशा केशाम संध्या भवती इती प्रुष्टे सती हयवरट सुत्रस्था हका रहा स्वस्य संध्या भवती इवंच ख तथाचल इत्यन यहो मद्य विद्द्यमानानां ब्रणानाम मध्यकानाम अपी सवध्ड्या भवती अत्र स्वस्या चे सवध्या भवती इती सुत्राभिप्रायहाँ विशिष्टंप्फलं न प्रयत छती यताहा मध्यगेशु वरनेशु पुनाहकारहापी अस्ती, किन्तु अन्येशु प्रत्याहारेशु एशा अउशा उपकरोती, अताहा एव एतेनविना इक प्रत्याहारे इकारस्य ग्रहणं भवितुम नारहती, तथाईवा यण प्रत्याहरे इकारस्य ग्रहणं भवितुम मुले एतस्य सूत्रस्य अनंतरम हल अंत्यम इती सूत्रम पुनह उपात्तम किन्तु इदानिम हल अंत्यम इत्यत्र बोधाह भिन्नतया कर्तव्याह भवति तर नाम हल अंत्यम इती एवंच उपदेशे अंत्यम हल इत्स्यात इती एवं एतस्य अर्थाह करत व्यहबवती संप्रती हल इत्तिये तेना हयवरट सुत्र थस्य हकारस्य प्रयोगाह वर्तते एवंच हल इती प्रत्याहारस्य अत्र निर्देशाह वर्तते तेना सर्वाणियपी व्यंजनानी अंतरभवन्ति इवंच उप्पदेशे यानी संप्रती माहेश्वर सुत्राणी उपदिष्टानी तेशु अंतिम वर्णत्वेन विद्यमानाहा हल नाम विद्यमानाम व्यंजनाम इत्त संउध्यकं भवती इती अस्य अर्थाह फलती अत्र वृत्तव लिख्यते उपदेशे अंत्यम हल इत्स्यात उपदेशाह नाम आध्यो उच्चारणं तताह अण अच इत्याधी संउध्या सिध्धाव। भावार्थाह हल प्रत्याहारेन सर्वेशाम व्यंजनानाम ग्रहणं भवती इती पूर्वमुक्तम। संप्रती ते नईव माहेश्वर सूत्रेशु अरवाणियवी विंजनानी अंत्यम स्थाने वर्तमानानी इत्संउध्याम प्राप्नोंदी। अत्र को नाम उपदेशाह इती अपी कश्च्चन विचारह करियाते। उपदेशाह नाम आध्यम उच्चारणं तन नाम पाणिनी कात्यायन पतंजली नाम उच्चारणं धातु प्रातिपदिक निपात प्रत्याहार सूत्र प्रत्यय आदेश आगमानाम अंत्याह वर्णाह एते नईव सूत्रेण इत्संध्याम प्राप्नोंदी। अत्र कस्चन प्रश्ण अबवती यत हलन्तियम इती सूत्रम द्विवारं चर्चितं उभय संख्यापी समान, किन्तु उभयत्र सूत्रार्थे भेदह वर्तते तत कस्मात इती ज्ञातव्यम्भवती वस्तुतहा हलंत्यम इती एकमेव सूत्रम एतेन सूत्रेन माहेश्वर सूत्रस्थानाम सरवेशाम अन्तिमानाम व्यंजनानाम तन्नाम हलाम इत संध्या क्रियते किन्तु हल इती प्रत्याहाराहा आदिरंतेन सहेता इती सूत्रेन सुसाध्या आदिरंतेन सहेता इत्यत्र इत इती सौध्या प्रयुक्ता सा हलंत्यम इती सूत्रेन साधनिया भवती एवं हल प्रत्याहारं मिना हलंत्यम इती सूत्रेन इत सौध्या नसिध्यती इती जुँद्यां विना आदिरंतियान सहेता इती सूत्रेना हल प्रत्याहारान सिध्यती एशहह एवत अत्र अन्योनियाश्रय दोशह इती उच्यते तस्य दोशस्य निर्णाय एव हल अन्त्यम इती सूत्रम Dzिवीवारम उच्चारनयम वरतते तत्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त सर्वेशाम अपी अंतिमा हल वरणानाम इत समुद्न्या सिध्यती। तदनु पुनर अपी आधिरंतियन सहेता इती सूत्रेन विभिन्नाहा प्रत्याहाराहा सिध्यन्ती। एवं पाणिनिय व्याकरण शास्त्रे प्रवेश्टु कामानाम अतिव उपकारा काहा ग्रंथाहा भट्टोजी दीक्षित प्रणीताहा वयाकरण सुध्धानत कोमुदी। इती संप्रती असमाभी तस्य आधिमहा भागाहा चर्चिताहा। अस्मिन पाठे अस्य ग्रंथास्य मंगलाचरण असमाभी चर्चिताहा। यवंच सूत्र द्वयं शास्त्रस्थं अस्माभी अधितं हलंत्यम इति एकं सूत्रम आधिरंतेन सहेता इति दितियम सूत्रम तत्रच अहलंद्यमिती सूत्रम द्विवारम विशलिष्टम अस्ती, द्विवारम उच्छारितम अस्ती, उभयत्र पृथख-पृथख अर्थाह कृतह अस्ती तेना कथम अन्योन्याशरय दोशाह निवारितह भोती, इति एदत सर्वम अस्माभिही अस्मिन पाठे चर्च इतेना एशा हा व्याकरण शास्त्रस्य सिद्धान्तकों मुद्या हा प्रथम पाठा हा समाप्तिम याती धन्यवाद हा